और वैसे भी एक कहावत है कि आप किसी को उधार पैसा देकर उसके जीवन में आने वाली सारी समस्याओं के बारे में आसानी से जान सकते हैं। कितने सारे बहाने होंगे। हालांकि आज के दौर में अपने पैसा खुद ही मांगने के लिए बहुत ज़्यादा झूठ बोलना पड़ता है, यानी उनसे ज़्यादा खुद झूठ बोलना पड़ता है, तब जाके आपको। Good morning class. तो tense के वीडियो में हम लोग सीखे थे प्रेजेंट tense के बारे में कि इसके चार पार्ट्स होते हैं और इसके रूल्स क्या हैं और एग्जांपल्स क्या है, पूरे डिटेल से हम लोग इसके बारे में समझे थे। आज के क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे pasttense के बारे में कि pasttense के कितने प्रकार होते हैं और इनका रूल्स क्या है और एग्जाम्पल्स क्या है। ध्यान दीजिए, आप में से जो भी कैंडिडेट प्रेजेंट के चारों पार्ट्स को अच्छे से पढ़ा है उसके लिए pasttense और फ्यूचर tense बिल्कुल आसान है। इसमें बहुत ज्यादा टेंशन नहीं है, बहुत ज्यादा इसमें एक्सप्लेनेशन नहीं है। ध्यान दीजिए, जो प्रेजेंट tense में आपने पढ़ा था सेम टू सेम आपको pasttense में भी पढ़ना है। चेंजिंग क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब का चेंजिंग होता है। जैसे एग्जांपल से समझिए, जैसे मान लीजिए मैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस का एग्जांपल लेता हूँ, तुम लोग मेरी पुस्तक चुरा रहे हो। pasttense में क्या हो जाएगा, यानी पास्ट कंटिन्यूअस में हो हो के जगह थे हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल, तुम लोग मेरी पुस्तक चुरा रहे हो, you are stealing my book. तो मैंने कहा चेंजिंग क्या होगा, हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब इसमें आर है तो सेंटेंस ये था में चला जाएगा, तुम लोग मेरी पुस्तक चुरा रहे थे, आर के जगह बस वेयर कर दे कर देना है, you were stealing my book. Clear समझ में आया? तो सबका जो रूल्स का पैटर्न है बिल्कुल सेम होगा। आइए डिस्कस करते हैं, आप तुरंत समझ जाएंगे इसके बारे में। तो pasttense हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। pasttense के भी चार प्रकार होते हैं। ध्यान दीजिए, प्रेजेंट tense के चार प्रकार, pasttense के चार और फ्यूचर के चार। तो pasttense में पहला हो जाएगा हमारा past indefinite tense, past indefinite tense. दूसरा होता है पास्ट कॉन्टिन्यूअस tense, तीसरा हो जाएगा हमारा पास्ट परफेक्ट tense और चौथा हमारा है past perfect continuous tense, past perfect continuous tense. ये हमारे प्रकार हो गए। ठीक है, चलिए हम लोग पहला डिस्कस करेंगे पास्ट इंडेफिनिट tense के बारे में। आइए इसको हम लोग डिस्कस करते हैं, पास्ट इंडेफिनिट tense. तो पहचान के रूप में आप समझ जाइए, या तो क्रिया के अंत में ता था आएगा, ती थी आएगा, या फिर ते थे आएगा, या फिर आ आ सकता है, ई आ सकता है, ये आ सकता है। आ ई ये ये एग्जाम्पल में ज्यादा आते हैं। आइए हम समझते हैं किसी भी tense का सबसे पहला रूल कौन सा, पॉजिटिव का यानी साधारण का रूल। देखिए रूल क्या होगा, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का कौन सा फॉर्म, सेकेंड फॉर्म, वर्ब का सेकेंड फॉर्म, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट, फिर उसके बाद अदर वर्ड्स या फिर एक्स्ट्रा वर्ड इसको हम लोग बोलते हैं। क्लियर समझ में आया? एग्जाम्पल से समझिए। जैसे मैंने कहा राम कल आम खाया, राम कल आम खाया। सब्जेक्ट क्या है? राम। वर्ब क्या है? खाना। खाना का first form eat, second form ate, तो सेकेंड फॉर्म हो जाएगा हमारा एट। ऑब्जेक्ट है आम, a mango, Ram ate a mango कल, कल का English yesterday, Ram ate a mango yesterday. यहाँ अ मैंने लगा दिया है, क्यों? क्योंकि यहाँ काउंटिंग नहीं दिया है कितना आम, इसलिए हम एक मान लेते हैं आर्टिकल है। जैसे मैथ में हम लोग पढ़ते हैं टू, तो टू का मतलब क्या है? टू के पावर वन। क्लियर? एक और एग्जांपल समझिए। तुम लोग कल मेरी पुस्तक चुराए, तुम लोग कल मेरी पुस्तक चुराए। सब्जेक्ट है हमारा तुम लोग, you, verb हो गया चुराना, second form stole, first form steal, third form stolen. You stole, object है मेरी पुस्तक, my book, और कल का English yesterday. You stole my book yesterday. Clear समझ में आया? अच्छा, अगला रूल देखिए क्या है हमारा। जो नेक्स्ट रूल है वो है निगेटिव, यानी नकारात्मक। निगेटिव यानी नकारात्मक। देखिए रूल क्या हो जाएगा समझ लीजिए। रूल हो जाएगा हमारा सब्जेक्ट, फिर उसके बाद इसमें अब हेल्पिंग वर्ब क्या आ गया है, डिड, और नहीं का English not. Subject plus did not plus verb का first form plus object plus extra word. अच्छा, अब ध्यान दीजिए यहाँ पर क्या किया मैंने, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा दिया, तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म सिर्फ और सिर्फ पास्ट इंडेफिनिट के पॉजिटिव में ही लगता है। वर्ब का सेकेंड फॉर्म पास्ट इंडेफिनिट के पॉजिटिव में लगता है। इससे पहले ना प्रेजेंट में हम कभी पढ़े थे, न इसके बाद अब कभी हम पढ़ेंगे। ये निगेटिव में भी नहीं आएगा, सिर्फ और सिर्फ पास्ट इंडेफिनिट के पॉजिटिव में ही वर्ब का सेकेंड फॉर्म आता है। क्लियर? एग्जाम्पल समझिए। जैसे मैंने कहा वे लोग अपने भाई को नहीं डांटे, वे लोग अपने भाई को नहीं डांटे। सब्जेक्ट क्या है हमारा, वे लोग, they did not, they did not, verb का फर्स्ट फॉर्म स्कोल्ड मतलब डांटना, ऑब्जेक्ट हो जाएगा अपने भाई, दे के साथ अपने का अंग्रेजी देयर, भाई का English brother. They did not scold their brother. तो ये हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव का रूल्स और एग्जाम्पल था। आइए नेक्स्ट हम लोग समझते हैं इंट्रोगेटिव के बारे में। नेक्स्ट रूल हमारा इंट्रोगेटिव का।
नेक्स्ट रूल है हमारा इंट्रोगेटिव। इंटेरोगेटिव इंट्रोगेटिव का मतलब होता है प्रश्नवाचक, यानी इसमें क्या पहले आ जाता है, क्या राम आम खाया, क्या तुम लोग मेरी पुस्तक चुराए, तो क्या के इंग्लिश did हो जाएगा, फिर सब्जेक्ट, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट और फिर उसके बाद एक्स्ट्रा वर्ड क्वेश्चन मार्क। जैसे एग्जांपल देखिए, मैंने कहा क्या वह अपने कमरे सजाई, क्या वह अपने कमरे सजाई, तो डिड क्या का इंग्लिश हो गया, सब्जेक्ट है वह, लड़की है शी हो जाएगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, सजाना का English decorate, did she decorate, object है अपने कमरे, शी के साथ अपने का इंग्लिश हर और कमरे का English room, did she decorate her room. Next rule है हमारा इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव, यानी इसी इंट्रोगेटिव में नॉट आ जाएगा, इंटेरोगेटिव प्लस निगेटिव। ध्यान दीजिए, जैसा मैंने बताया था, कोई भी आप tense पढ़ रहे हो और इंट्रोगेटिव में अगर निगेटिव आ जाए तो नॉट हमेशा सब्जेक्ट के बाद लगता है, ये पोजीशन कभी भी चेंज नहीं होगा, नॉट हमेशा सब्जेक्ट के बाद लगता है। तो आइए इसको समझ लेते हैं। Did plus subject और इसी के बाद नॉट लगा देंगे, वर्ब का first form plus object, extra word question mark. जैसे एग्जांपल देखिए, क्या रमेश मैदान में क्रिकेट नहीं खेला, क्या रमेश मैदान में क्रिकेट नहीं खेला, क्या का इंग्लिश हो गया did, subject है रमेश, did Ramesh, नहीं का इंग्लिश not, verb है खेलना प्ले, ऑब्जेक्ट हो गया हमारा क्रिकेट, मैदान में इन the field, आप ग्राउंड भी बोल सकते हैं। Did Ramesh not play cricket in the field. Clear समझ में आ गया। चलिए अगला रूल हम लोग समझते हैं। तो अगला रूल है हमारा डब्ल्यू एच टाइप्स का। अगला रूल है हमारा W H types. W H types का मतलब क्या होता है, कब, क्यों, कहाँ, कैसे। इसी को कुछ लोग डब्ल्यू एच मेंबर्स भी बोलते हैं और कुछ लोग इसको क्वेश्चन वर्ड भी बोलते हैं। तो आप किसी भी रूप में इसको जान सकते हैं। आइए रूल हम लोग समझते हैं। इसका रूल क्या होता है, ध्यान दीजिए। रूल यानी कब, क्यों, कहाँ, कैसे, कभी भी आ जाए तो उसको आप पहले लिख लीजिए, फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब होता है डिड, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, वर्ब का first form plus object plus extra word question mark. Example देखिए, तुम लोग कल कक्षा में शोर कब मचाए, तुम लोग कल कक्षा में शोर कब मचाए। तो सबसे पहले डब्ल्यू एच क्या है, कब, कब का इंग्लिश हो गया when, helping of did, when did, subject क्या है तुम लोग, you, when did you, verb है शोर मचाना, शोर मचाना का इंग्लिश होता है मेक अ नॉइज, नॉइज मतलब शोर, मेक मतलब यहाँ मचाना हो जाता है। When did you make a noise, कक्षा में, in the class, when did you make a noise in the class. Clear समझ में आया? अच्छा एक चीज आपको जरा सा शॉर्टकट समझ लीजिए, किसी भी tense का अगर आपको डब्ल्यू एच रूल बनाना है तो ध्यान दीजिए करना क्या है। देखिए ये क्या है हमारा, ये इंट्रोगेटिव का रूल है। देखिए पहले did, subject, verb का फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट, इंट्रोगेटिव का रूल है। उसी में मैंने क्या किया है, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर डब्ल्यू एच लिख दिया है। इसका मतलब ये है किसी भी tense का अगर डब्ल्यू एच का रूल हमें बनाना हो तो इंट्रोगेटिव से पहले आप डब्ल्यू एच कब क्यों कैसे का इंग्लिश लिख देंगे तो वो डब्ल्यू एच का रूल हो जाएगा। क्लियर समझ में आ गया? आइए नेक्स्ट समझते हैं। नेक्स्ट हमारा रूल है डब्ल्यू एच प्लस निगेटिव, यानी इसी में नॉट आना शुरू हो जाएगा। तुम लोग कल कक्षा में शोर कब नहीं मचाए। तो जैसा मैंने बताया था इंट्रोगेटिव के बाद अगर नॉट आए या फिर डब्ल्यू एच में नॉट आए तो दोनों के लिए नॉट जो है वो सब्जेक्ट के बाद ही लगता है, ये चेंज नहीं होगा। आइए एग्जाम्पल रूल समझ लेते हैं। सबसे पहले डब्ल्यू एच प्लस did, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, फिर उसके बाद वर्ब का first form plus object plus extra word question mark. Example समझिए। वे लोग तुम्हारी कार क्यों नहीं खरीदे, वे लोग तुम्हारी कार क्यों नहीं खरीदे। डब्ल्यू एच क्या है, क्यों, क्यों का इंग्लिश हो गया why, helping verb did, subject है वे लोग, why did they, नहीं का इंग्लिश not, verb है हमारा खरीदना, बाई, ऑब्जेक्ट है तुम्हारी कार यानी your car, question mark, why did they not buy your car. तो ये हमारा रूल्स और एग्जाम्पल था पास्ट इंडिफिनिट के बारे में। नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे पास्ट कंटिन्यूअस के बारे में। तो नेक्स्ट है हमारा पास्ट कंटिन्यूअस tense. आइए इसका पहचान समझते हैं। पहचान क्या हो जाएगा, क्रिया के अंत में रहा था, रही थी और रहे थे। रहा था, रही थी, रहे थे। ध्यान दीजिए जो हमारा सिंगुलर होता है, सिंगुलर कौन कौन होता है, ही, she, it या किसी का नेम हो, ये सिंगुलर होता है। और इसके साथ हेल्पिंग वर्ब क्या लगता है, वॉज। और जो प्लूरल है प्लूरल होता है I, we, you, they. Plural के साथ हम लोग इस्तेमाल करते हैं वर का। चूंकि आई इसमें सिंगुलर हो जाता है इसीलिए इसके साथ हम लोग वॉज का इस्तेमाल करते हैं। जैसे प्रेजेंट कंटिन्यूअस में आई सिंगुलर होता है उसके साथ हम लोग एम का इस्तेमाल करते थे। ध्यान दीजिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस पास्ट कंटिन्यूअस में डिफरेंस क्या है, सिर्फ और सिर्फ हेल्पिंग वर्ब का। बाकी इसका एग्जाम्पल्स, रूल्स, रेगुलेशन सब कुछ सेम रहेगा, बस हेल्पिंग वर्ब का अंतर होता है। ध्यान दीजिए इसको हम लोग grammar में वॉज पढ़ते हैं, लेकिन लैंग्वेज में हम लोग क्या पढ़ते हैं, वॉज। इसको grammar में हम लोग वेयर बोलते हैं, लेकिन लैंग्वेज में इसको हम लोग क्या पढ़ते हैं, वर। तो आज से आपको इसे वॉज बोलना है और इसको वर बोलना है। क्लियर समझ में आ गया? आइए रूल्स और रेगुलेशन समझते हैं। सबसे पहला हमारा क्या है, पॉजिटिव। पॉजिटिव यानी साधारण। ध्यान दीजिए रूल क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट प्लस वॉज या वर प्लस वर्ब के साथ I N G plus object extra word. ध्यान दीजिए मैंने बताया था किसी भी tense में कहीं भी अगर आपको रहा रही दिख गया किसी भी tense का हो तो उसमें आपको आईएनजी ऐड कर देना है। वर्ब में क्या जोड़ देंगे, आईएनजी। क्लियर? एग्जांपल समझते हैं। राम कल मंदिर में सो रहा था। राम कल मंदिर में सो रहा था। सब्जेक्ट क्या है, राम। सिंगुलर इसलिए वॉज लगा देंगे। राम वॉज, वर्ब क्या है, सोना, इसी में आईएनजी लगा देंगे। राम वॉज स्लीपिंग, मंदिर में in the temple. Ram was sleeping in the temple. Clear समझ में आया? देखिए नेक्स्ट रूल हमारा क्या है, निगेटिव। पॉजिटिव के बाद नेक्स्ट रूल क्या आता है, निगेटिव आता है, यानी नकारात्मक। देखिए रूल क्या हो जाएगा, पॉजिटिव के बाद कभी भी निगेटिव आए तो हेल्पिंग वर्ब के बाद ही हम लोग नॉट लगा देते हैं। तो सब्जेक्ट वॉज या वर प्लस not, verb के साथ I N G plus object plus extra word. Example समझिए। एग्जाम्पल जैसे मैंने बताया, हम लोग अपनी कार नहीं चला रहे थे। हम लोग अपनी कार नहीं चला रहे थे। सब्जेक्ट क्या है, हम लोग, we, plural है इसलिए वर लगा देंगे। We were, नहीं का English not, we were not, verb है चलाना, ड्राइव, आईएनजी लगा देंगे, driving, we were not driving. फिर ऑब्जेक्ट क्या है, अपनी कार, तो वी के साथ अपनी का इंग्लिश are और कार का English car. We were not driving our car. दो पहिया चलाने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, राइड का।
और चलाने वाले को हम लोग राइडर बोलते हैं। क्लियर? चार पहिया चलाना हो तो हम लोग ड्राइव बोलते हैं, चलाने का इंग्लिश, और चलाने वाले को क्या बोलते हैं? ड्राइवर। उसी तरीके से बस हो, ट्रेन हो, जहाज हो तो उसके चलाने चलाने का इंग्लिश क्या होता है? पायलट, और चलाने वाले को क्या बोलते हैं हम लोग? पायलट। क्लियर समझ में आ गया? तो ये पॉजिटिव और निगेटिव का रूल था। नेक्स्ट हम लोग समझेंगे कौन सा रूल, इंट्रोगेटिव का। तो नेक्स्ट रूल है हमारा इंट्रोगेटिव। इंटेरोगेटिव का मतलब क्या होता है? प्रश्नवाचक। जैसे मैंने बताया था किसी भी tense का इंट्रोगेटिव लिखना है आपको, हेल्पिंग वर्ब पहले लगा दीजिए, वॉज या वर पहले आ गया, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, वर्ब में क्या ऐड कर देंगे? I N G। क्यों? क्योंकि रहा रही होता है। उसके बाद object, extra word, question mark. Example, क्या वह मेरी कलम तोड़ रहा था? क्या वह मेरी कलम तोड़ रहा था? वह सब्जेक्ट सिंगुलर है इसलिए क्या का इंग्लिश वॉज लग जाएगा। सब्जेक्ट है वह ही, लड़का है ही, लड़की होता है शी लगाते हैं। वर्ब है तोड़ना, break, was he break I N G लगा देंगे, ब्रेकिंग। ऑब्जेक्ट है मेरी कलम, मेरी का इंग्लिश माई, कलम का English pen, was he breaking my pen. ठोस चीज हो तो तोड़ने का इंग्लिश ब्रेक, और नाजुक चीज हो तो तोड़ने का अंग्रेजी क्या लगता है? प्लग। जैसे फूल पत्ती वगैरह तोड़ना हो तो प्लग का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर? अच्छा, नेक्स्ट रूल हमारा क्या हो जाएगा? इसी इंट्रोगेटिव में निगेटिव आ जाएगा। इसी इंट्रोगेटिव में क्या आ जाएगा? निगेटिव। तो मैंने बताया था आपको कि किसी भी tense के इंट्रोगेटिव में निगेटिव आ जाए तो नॉट कहाँ लगा देंगे हम लोग? यस, सब्जेक्ट के बाद, यानी रूल हो जाएगा वॉज या were plus subject plus not, verb के साथ I N G plus object, extra word question mark. जैसे एग्जाम्पल, क्या वे लोग तुम्हारे पैसे, क्या वे लोग तुम्हारे पैसे नहीं लौटा रहे थे? क्या वे लोग तुम्हारे पैसे नहीं लौटा रहे थे? ध्यान दीजिएगा, आज के दौर में पैसे अगर आप दे देते हैं तो वापस मिलना बहुत ही मुश्किल है। पहले तो लोग पैसा आपसे लेते हैं, कहते हैं दो दिन चार दिन के लिए देते हैं, कब? दो महीना, चार महीना, दो साल बाद। और वैसे भी एक कहावत है कि आप किसी को उधार पैसा देकर उसके जीवन में आने वाली सारी समस्याओं के बारे में आसानी से जान सकते हैं, कितने सारे बहाने होंगे। हालांकि आज के दौर में अपने पैसा खुद ही मांगने के लिए बहुत ज़्यादा झूठ बोलना पड़ता है, यानी उनसे ज़्यादा खुद झूठ बोलना पड़ता है, तब जाके आपको पैसा मिलता है। खैर, ये चीज़ें आपको कम करें तो बेहतर है। वे लोग प्लूरल है तो क्या का इंग्लिश वर हो जाएगा, सब्जेक्ट है वे लोग, दे, वर दे, नहीं का इंग्लिश not, verb है लौटाना, रिटर्न, I N G लग जाएगा। वर they not returning, तुम्हारे पैसे, ऑब्जेक्ट है तुम्हारे पैसे, your money, were they not returning your money. ध्यान दीजिए मनी जो है सिंगुलर होता है, मनी क्या है, सिंगुलर होता है, इसको आप प्लूरल नहीं बना सकते हैं, प्लूरल नहीं बना सकते हैं। प्लूरल क्या होता है, रूपी, रूपी को आप जो है प्लूरल बना सकते हैं एस लगाकर, रुपीज। मनी सिंगुलर होता है। क्लियर समझ में आया? चलिए नेक्स्ट हम लोग समझेंगे अगला रूल कौन सा है। यस, नेक्स्ट रूल हमारा डब्ल्यू एच टाइप का है, यानी इसमें कब, कहाँ, कैसे, क्यों, ये सब चीजें आएगा। तो आइए समझते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा डब्ल्यू एच टाइप्स। तो मैंने बताया था कि किसी भी tense का डब्ल्यू एच टाइप बनाना हो तो करना क्या है, इंट्रोगेटिव से पहले आप डब्ल्यू एच रख दीजिए, यानी देखिए डब्ल्यू एच रख दीजिए और इंट्रोगेटिव का रूल नोट कर लीजिए, ये आपका रूल प्रिपेयर हो जाएगा। डब्ल्यू एच प्लस वॉज या वर प्लस सब्जेक्ट, वर्ब के साथ I N G plus object, extra word, question mark. Example, वह तुम्हें कब बुला रहा था, वह तुम्हें कब बुला रहा था। डब्ल्यू एच क्या है, कब, कब का इंग्लिश when, वह सिंगुलर है इसलिए वॉज, when was, subject है वह, ही, when was he, verb है बुलाना, कॉल, I N G लगा देंगे। When was he calling, object है तुम्हें, you, when was he calling you, वह तुम्हें कब बुला रहा था। देखिए नेक्स्ट क्या है, डब्ल्यू एच प्लस निगेटिव, यानी डब्ल्यू एच में निगेटिव आना शुरू हो जाएगा। वह तुम्हें कब नहीं बुला रहा था, तो मैंने बताया था कि किसी भी tense का डब्ल्यू एच हो और उसमें नॉट आ जाए तो नॉट कहाँ लगा देंगे, सब्जेक्ट के बाद। तो डब्ल्यू एच प्लस वॉज या were plus subject plus not यहीं लगा देंगे। फिर उसके बाद वर्ब, वर्ब के साथ I N G plus object, extra word, question mark. Example समझिए, जैसे मैंने कहा मेरा भाई मंदिर में झूठ क्यों नहीं बोल रहा था, मेरा भाई मंदिर में झूठ क्यों नहीं बोल रहा था। तो डब्ल्यू एच क्या है, क्यों, क्यों का इंग्लिश हो गया why, was या वर, मेरा भाई सिंगुलर है इसलिए वॉज लगा देंगे। Why was, subject है मेरा भाई, my brother, why was my brother, नहीं है, नहीं का इंग्लिश not, verb है बोलना, टेल मतलब बोलना, झूठ बोलना का इंग्लिश टेलिंग अलाई होता है, टेल अलाई होता है, I N G लगा देंगे, टेलिंग अ लाई, मंदिर में, इन the temple.
Why was my brother not telling a lie in the temple. समझ में आया? तो ये हमारा पास्ट कंटिन्यूअस का सारा स्ट्रक्चर था और एग्जाम्पल था। नेक्स्ट हम लोग समझेंगे कौन सा tense, पास्ट परफेक्ट tense. कौन सा tense? Past perfect tense. तो नेक्स्ट tense हम लोग समझने वाले हैं पास्ट परफेक्ट tense के बारे में। इसका पहचान देखिए क्या हो जाएगा, क्रिया के अंत में चुका था, चुकी थी या फिर चुके थे। चुका था, चुकी थी, चुके थे। देखिए सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, दोनों के साथ इसमें हेल्पिंग वर्ब क्या लगता है, हैड लगता है। तो सबसे पहला रूल कौन सा हमारा, पॉजिटिव का यानी साधारण का। तो आइए समझते हैं रूल क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट प्लस हैड और वर्ब का थर्ड फॉर्म। ध्यान दीजिएगा प्रेजेंट परफेक्ट tense हो, पास्ट परफेक्ट tense हो या फिर फ्यूचर परफेक्ट tense हो, परफेक्ट tense में हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म लगता है, प्लस ऑब्जेक्ट और एक्स्ट्रा वर्ड। जैसे एग्जाम्पल, माता जी खाना पका चुकी थी, माता जी खाना पका चुकी थी। सब्जेक्ट क्या है, माता जी, मदर, या फिर the mother आप बोल सकते हैं, द आप लगा सकते हैं। द का इस्तेमाल मैंने बताया ही है आर्टिकल्स में, आप उसको समझ सकते हैं कि द कहाँ लगाना चाहिए और कहाँ नहीं लगाना चाहिए। The mother had लगा देंगे, वर्ब का थर्ड फॉर्म, कुक मतलब पकाना, ईडी जुड़ जाएगा। The mother had cooked, object है food, the mother has cooked food, माता जी खाना पका चुकी थी। नेक्स्ट है हमारा कौन सा रूल, निगेटिव का। नेक्स्ट रूल हमारा निगेटिव का। तो मैंने बताया था कि पॉजिटिव के बाद निगेटिव आए तो नॉट कहाँ लग जाता है, हेल्पिंग वर्ब के बाद। तो subject had plus not, verb का third form plus object extra word. Example देखिए, वे लोग मेरी कार मरम्मत नहीं कर चुके थे। वे लोग मेरी कार मरम्मत नहीं कर चुके थे। सब्जेक्ट है वे लोग, they had नहीं का English not, they had not, verb का थर्ड फॉर्म, रिपेयर मतलब मरम्मत करना, they had not repaired, third form, object है मेरी car, my car, they had not repaired my car. तो ये हुआ पॉजिटिव और निगेटिव का रूल। आइए नेक्स्ट रूल हम लोग समझते हैं। तो नेक्स्ट रूल हमारा कौन सा हो जाएगा, इंट्रोगेटिव का। पॉजिटिव निगेटिव फिर उसके बाद इंट्रोगेटिव। तो आइए समझते हैं अगला रूल हमारा है इंट्रोगेटिव का, यानी प्रश्नवाचक, इंटेरोगेटिव यानी प्रश्नवाचक रूल समझते हैं हम लोग।
तो किसी भी tense का इंट्रोगेटिव बनाना हो सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब यानी क्या पहले आ जाएगा, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, वर्ब का third form plus object, extra word question mark. Example देखिए, क्या हम लोग अपनी घड़ी बेच चुके थे? क्या हम लोग अपनी घड़ी बेच चुके थे? क्या का इंग्लिश हैड हो गया, सब्जेक्ट है हमारा हम लोग, we, verb का थर्ड फॉर्म, बेचना का सेल, सेकंड और third form sold, had we sold, object है अपनी घड़ी, तो वी के साथ अपनी का अंग्रेजी आर, घड़ी का watch, had we sold our watch. अगला रूल हमारा क्या है, इसी में क्या आ जाएगा, नॉट आ जाएगा। इंट्रोगेटिव में क्या आ जाएगा, निगेटिव यानी नॉट आ जाएगा। समझते हैं? तो मैंने बताया था किसी भी tense का इंट्रोगेटिव हो उसमें नॉट आ जाए तो नॉट कहाँ लग जाएगा, एग्जैक्टली सब्जेक्ट के बाद, had plus subject plus not, verb का third form plus object, extra word question mark. Example से हम लोग समझते हैं। क्या क्या वह नदी में स्नान नहीं, क्या वह नदी में स्नान नहीं कर चुका था? क्या वह नदी में स्नान नहीं कर चुका था? क्या का इंग्लिश क्या हो जाएगा, हैड, सब्जेक्ट है हमारा ही, वह, नहीं का इंग्लिश not, verb है हमारा स्नान करना, बाथ, ईडी लगा दीजिए, third form, had he not bathed, नदी में in the river, had he not bathed in the river. Clear समझ में आ गया? ये हमारा इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव का रूल था। अगला रूल हमारा डब्ल्यू एच का, तो मैंने क्या बताया था, इसी इंट्रोगेटिव में यहाँ डब्ल्यू एच लिख देंगे तो ये हमारा रूल तैयार हो जाएगा। आइए इसको डिटेल से हम लोग फिर से समझ लेते हैं। तो अगला रूल हमारा कौन सा है, इंट्रोगेटिव के बाद डब्ल्यू एच का रूल आता है। तो अगला रूल है हमारा W H types, W H types. तो मैंने बताया था किसी भी tense का डब्ल्यू एच का रूल बनाना हो तो इंट्रोगेटिव के नियम से पहले डब्ल्यू एच रख दीजिए, ये आपका नियम प्रिपेयर हो जाएगा। W H plus had, subject, verb का third form plus object, extra word question mark. Example देखिए, तुम लोग अपने मित्र को कब आमंत्रित कर चुके थे, तुम लोग अपने मित्र को कब आमंत्रित कर चुके थे। तो डब्ल्यू एच क्या है, कब, कब का इंग्लिश हो गया when, helping verb had, subject है तुम लोग, you, when had you, verb का third form invite, third form हो जाएगा invited, when had you invited, object अपने मित्र, यू के साथ अपने का इंग्लिश your और मित्र का friend, when you had, when had you invited your friends. Clear. Next rule हमारा कौन सा है, इसी डब्ल्यू एच में क्या आ जाएगा, निगेटिव आ जाएगा। तो मैंने बताया था किसी भी tense का डब्ल्यू एच हो और उसमें नॉट आ जाए तो नॉट कहाँ लगा देंगे, सब्जेक्ट के बाद। तो W H plus had plus subject, इसी के बाद नॉट लगा देंगे, फिर वर्ब का third form plus object, extra word question mark. अगर इसी एग्जाम्पल को हम देखें कि तुम लोग अपने मित्र को कब नहीं आमंत्रित कर चुके थे, तो नॉट कहाँ लग जाएगा, यू के बाद। तो एग्जाम्पल हो जाएगा हमारा when had you not invited your friend, when had you not invited your friend, तुम लोग अपने मित्र को कब आमंत्रित नहीं कर चुके थे। क्लियर। तो ये था हमारा पास्ट परफेक्ट tense. अब इसके बाद नेक्स्ट हमारा tense कौन सा आएगा, कौन सा होगा बताइए आप लोग। तो next tense, exactly next tense हमारा होगा past perfect continuous tense, past perfect continuous tense. चलिए कुछ चीजें इसमें समझना होगा आपको। पहले पहचान मैं बता दे रहा हूं। पहचान हो जाएगा रहा था, रही थी, रहे थे। अच्छा, रहा था, रही थी, रहे थे किस tense का पहचान है? पास्ट कंटिन्यूअस का। मैं पढ़ रहा था, वे लोग मुझे डांट रहे थे। तो आखिर क्या चेंजिंग होगा कि पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense कहलाएगा। तो इसी में क्या हो जाएगा, समय का बोध हो जाएगा, यानी इसमें समय आने लगेगा। तो समय दो तरह का, एक निश्चित समय और एक अनिश्चित समय। ध्यान दीजिए, जैसे एग्जांपल समझिए, जैसे मैंने कहा कि मैं पढ़ रहा था, अब इसमें समय जाएगा, मैं दो दिन से पढ़ रहा था, मैं मंगलवार से पढ़ रहा था, तुम लोग दिसंबर से उस स्कूल में पढ़ रहे थे, वे लोग चार महीने से अपना पाठ याद कर रहे थे। तो ये क्या है, समय का बोध आ जाएगा। ध्यान दीजिए, सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, दोनों के साथ हेल्पिंग वर्ब क्या लगेगा, हैड बीन। जो समय है वो दो तरीके से समझ लीजिए। प्रेजेंट के tense में मैंने पूरा डिटेल्स बताया था कि कहाँ पर हम लोग निश्चित समय के लिए सिंस लगाएंगे और कहाँ अनिश्चित समय के लिए फॉर लगाएंगे। आइए एक बार फिर से हम समझा देते हैं आप लोग को। जो भी अनिश्चित समय आएगा, क्या आएगा? निश्चित समय। जो भी निश्चित समय होगा, जिस निश्चित समय यानी इंग्लिश में फिक्स टाइम, उसके साथ हम लोग सिंस लगा देंगे। जैसे ध्यान दीजिए, जैसे महीने का कोई भी नाम आ जाए, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, जनवरी से लेकर दिसंबर तक किसी भी महीने का नाम आ जाए तो हम लोग सिंस लगाएं। जैसे अगर मैं बोलूं कि हम लोग अप्रैल से इस कक्षा में पढ़ रहे थे, तो अप्रैल से का अप्रैल से का इंग्लिश हो जाएगा सिंस अप्रैल हो जाएगा। क्लियर। उसी तरीके से वीक यानी सप्ताह का कोई भी दिन हो, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Sunday to Saturday, कोई भी दिन आ जाए उसके लिए हम लोग सिंस लगा देंगे। जैसे मैंने कहा कि सोमवार से, हम लोग सोमवार से उसकी सहायता कर रहे थे, तो सोमवार से का इंग्लिश हो जाएगा सिंस मंडे। क्लियर। उसी तरीके से डे, दिन का कोई भी टर्म्स हो, जैसे morning, evening, morning, afternoon, evening, night, यानी इन चारों में कोई भी आ जाए हम लोग सिंस लगा देंगे। टाइम कोई सा भी हो, one o'clock, two o'clock, three o'clock, five o'clock, twelve o'clock, कोई भी टाइम हो हम लोग सिंस लगा देंगे। ईयर यानी सन कोई सा भी हो, कह दे कि दो हज़ार पाँच से, दो हज़ार छह से, दो हज़ार आठ से, सत्रह सौ पंचानवे से, छियानवे से, उन्नीस सौ अस्सी से, कोई भी सन दे दे तो हम क्या करेंगे, सिंस लगा देंगे। क्लियर। एक टर्म्स होता है बचपन से, जवानी से, बुढ़ापे से, इन तीनों में से कोई भी आ जाए हम लोग सिंस लगा देंगे। जैसे कह दे किसी की मृत्यु से, तो मृत्यु भी निश्चित होता है, किसी के शादी से, तो ये सब क्या है, फिक्स टाइम है, निश्चित समय है। क्लियर। दूसरा क्या होता है हमारा अनिश्चित समय, जिसको हम दर्शाते किससे हैं, फॉर से दर्शाते हैं। फॉर से किसको दर्शाते हैं, अनिश्चित समय को। अनिश्चित समय, अनिश्चित का इंग्लिश होता है अनफिक्स और समय का इंग्लिश टाइम। जैसे इसमें क्या है, ये जो सारी चीजें हम लोग नाम ले रहे थे, अब ये काउंटिंग में आना शुरू हो जाएगा। जैसे मैंने कहा दो घंटे से, तीन घंटे से, चार घंटे से, पाँच घंटे से, दस घंटे से, बीस घंटे से, कितना ही घंटा कह दें, चार दिन से, पाँच दिन से, छः दिन से, आठ दिन से, दस दिन से, कितना ही दिन कह दें, महीना कह दे, पाँच महीने से, छः महीने से, पंद्रह महीने से, पंद्रह महीने से, यानी कितना घंटा कहे, दिन कहे, महीने, दो घंटा, दस घंटा, बीस घंटा, सौ घंटा, कुछ भी कहे, घंटा, दिन, महीना, साल कह दे, चार साल से, पाँच साल से, दस साल से, बीस साल से, सप्ताह कह दे, दो सप्ताह से, तीन सप्ताह से, चार सप्ताह से, पाँच सप्ताह से। मिनट कह दे, दस मिनट से, बीस मिनट से, तीस मिनट से, कितना हो मिनट कह दे। इनके साथ क्या हम लोग यूज करेंगे, फॉर का इस्तेमाल करेंगे। क्लियर समझ में आया? आइए हम लोग इसका रूल समझते हैं और एग्जाम्पल से सब डिटेल्स हम लोग करेंगे कि इसका इस्तेमाल हम लोग कैसे करेंगे। आइए समझते हैं इसको जल्दी से। तो सबसे पहला इसका रूल हम लोग समझ लेते हैं। सबसे पहला रूल कौन सा होता है? पॉजिटिव का। सबसे पहला रूल पॉजिटिव का। आइए हम समझते हैं पॉजिटिव का रूल। तो रूल क्या होगा? सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हैड बीन, वर्ब, वर्ब में क्या ऐड करेंगे? I N G, क्योंकि कंटिन्यूअस से रहा रही आता है, plus object plus extra word, extra word या फिर अदर वर्ड्स हम लोग बोलते हैं, ठीक है। प्लस एक्स्ट्रा वर्ड के बाद सब कुछ लिखने के बाद अब समय निश्चित होगा तो सिंस लगाएंगे, अनिश्चित समय होगा तो फॉर, और उसके बाद टाइम हम लोग लिख देंगे। क्लियर? एग्जाम्पल से समझिए। एग्जाम्पल, वे लोग सोमवार से मुझे पढ़ा रहे थे। वे लोग सोमवार से मुझे पढ़ा रहे थे। सब्जेक्ट वे लोग, they, helping verb had been, verb है हमारा पढ़ाना, टीच, इसमें I N G लगा देंगे, टीचिंग। ऑब्जेक्ट है मुझे, मी, एक्स्ट्रा वर्ड इसमें कुछ नहीं है, सिंस और फॉर। तो ये समय क्या है, सोमवार यानी निश्चित है, इसके लिए हम लोग सिंस का इस्तेमाल करेंगे, सिंस। और टाइम क्या है, सोमवार, तो सोमवार का इंग्लिश क्या हो जाएगा, मंडे। तो हो जाएगा they had been teaching me since Monday. Clear? आइए हम समझते हैं निगेटिव के रूल के बारे में। निगेटिव, तो ध्यान दीजिएगा, निगेटिव में जैसे मैंने बताया था कि जब भी पॉजिटिव के बाद निगेटिव आए तो हेल्पिंग वर्ब के बाद हम लोग नॉट लगाते हैं, लेकिन इसमें हेल्पिंग वर्ब ध्यान दीजिए हैड और बीन दो दो है, लेकिन मेन हेल्पिंग वर्ब कौन सा होता है, हैड, तो इसी के बाद हम लोग नॉट लगा देंगे, यानी subject plus had not been दोनों के बीच में आ जाएगा। फिर उसके बाद वर्ब, वर्ब के साथ I N G plus object plus extra word, फिर उसके बाद सिंस या फॉर प्लस टाइम। एग्जाम्पल से समझिए, जैसे मैंने कहा वह दो हज़ार पंद्रह से इस स्कूल में नहीं पढ़ रही थी। वह दो हज़ार पंद्रह से स्कूल में नहीं पढ़ रही थी। सब्जेक्ट है वह, she had not been, she had not been, verb है पढ़ना, रीड I N G लगा देंगे क्योंकि रहा रही है। She had not been reading इस स्कूल में, यानी इन मतलब में, इस स्कूल का English this school, in this school दो हज़ार पंद्रह क्या है, निश्चित है, इसलिए हम क्या लगा देंगे, सिंस। टाइम क्या है दो हज़ार पंद्रह, तो सिंस दो हज़ार पंद्रह। क्लियर समझ में आया? तो ये था हमारा पॉजिटिव और निगेटिव का रूल। आइए इंट्रोगेटिव के बारे में हम समझते हैं। जो नेक्स्ट रूल है हमारा वो है इंट्रोगेटिव। इंटरेस्टिंग रूल है, आइए हम समझते हैं। तो नेक्स्ट हमारा रूल हो जाएगा इंट्रोगेटिव। इंटेरोगेटिव यानी प्रश्नवाचक। तो मैंने बताया था किसी भी tense का इंट्रोगेटिव बनाते हैं तो सबसे पहले क्या पहले आता है, यानी हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाएगा। तो दो हेल्पिंग वर्ब हैड और बीन, लेकिन मेन कौन सा है, हैड है, तो हैड पहले आ गया और बीन चला जाएगा कहाँ, सब्जेक्ट के बाद। फिर उसके बाद वर्ब, वर्ब के साथ I N G plus object plus extra word, फिर उसके बाद सिंस या फॉर प्लस टाइम। एग्जाम्पल से समझ लेते हैं हम लोग। तो एग्जाम्पल है, क्या तुम लोग दस साल से क्या तुम लोग दस साल से फुटबॉल खेल रहे थे? क्या तुम लोग दस साल से फुटबॉल खेल रहे थे? तो क्या क्या इंग्लिश हो जाएगा, हैड, सब्जेक्ट है तुम लोग, यू, फिर उसके बाद है been, had you been, verb है खेलना, प्ले, I N G लग जाएगा, प्लेइंग, ऑब्जेक्ट क्या खेल रहे थे, फुटबॉल, एक्स्ट्रा वर्ड कुछ नहीं है, फिर सिंस या फॉर, तो यहाँ क्या है साल, साल जो है अनिश्चित होता है, इसके लिए हम लोग फॉर लगा देंगे। टाइम क्या है दस साल, दस का इंग्लिश टेन, साल का इंग्लिश ईयर्स, साल एक से ज्यादा इसलिए एस लगा देंगे। क्लियर? तो ये था हमारा इंट्रोगेटिव का रूल। अगला इसी इंट्रोगेटिव में क्या आ जाएगा, इसी इंट्रोगेटिव में आ जाएगा निगेटिव। तो मैंने बताया था कि किसी भी tense के इंट्रोगेटिव में नॉट आ जाए, नॉट कहाँ लगा देंगे, सब्जेक्ट के बाद एग्जैक्टली। तो रूल बिल्कुल सेम होगा, नॉट लग जाएगा सब्जेक्ट के बाद, तो सब्जेक्ट प्लस not, फिर उसके बाद बीन, वर्ब, वर्ब के साथ I N G plus object extra word, फिर उसके बाद सिंस या फॉर प्लस टाइम और क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क देना ना भूले क्योंकि बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन मार्क की वजह से नंबर कट जाता है। एग्जाम्पल समझिए, क्या उसे पिछले मंगलवार से बुखार नहीं आ रहा था? क्या उसे पिछले मंगलवार से बुखार नहीं आ रहा था? क्या का इंग्लिश हो गया हैड, उसे का अंग्रेजी ही या शी दोनों हो सकता है, फिर उसके बाद नॉट, फिर उसके बाद बीन, वर्ब है आना। तो बुखार तो चल के आएगा नहीं कि चल के चलते उनको बुखार हो जाते हैं, ऐसा है क्या? नहीं, चल के नहीं आएगा कि उसको बुखार होते हैं। तो आना का इंग्लिश क्या हो जाएगा? सफर। इसी में I N G हम लगा देते हैं, यानी जब किसी बुखार या ऐसी चीजों से पीड़ित होते हैं तो सफर का इस्तेमाल करते हैं। सफरिंग बुखार फ्रॉम फीवर। सफर के बाद प्रीपोजिशन फ्रॉम फिक्स है, ध्यान दीजिए सफर के बाद फ्रॉम प्रीपोजिशन फिक्स है, आपको लगाना पड़ेगा। Had he not been suffering from fever, फिर उसके बाद क्या है? सिंस फॉर मंगलवार, निश्चित समय है, सिंस लगा देंगे, और टाइम क्या है? मंगलवार यानी Tuesday. Had he not been suffering from fever since Tuesday. Clear समझ में आया? तो नेक्स्ट रूल हमारा कौन सा हो जाएगा? डब्ल्यू एच टाइप्स का, यानी नेक्स्ट रूल हमारा डब्ल्यू एच टाइप। आइए नेक्स्ट रूल को भी हम लोग समझ लेते हैं। और डब्ल्यू एच टाइप्स का मैंने रूल बनाने का सबसे आसान तरीका आपको बताया था। क्या बताया था? अभी अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि डब्ल्यू एच tense का, डब्ल्यू एच टाइप्स का आपको रूल बनाना हो तो जो इंट्रोगेटिव होता है उसी के पहले आप डब्ल्यू एच लिख दीजिए, बाकी सब उतार दीजिए। देखिए W H plus had subject plus been verb, verb के साथ I N G plus object extra word, फिर उसके बाद सिंस या for plus time question mark. Example से समझते हैं। वे लोग बचपन से वे लोग बचपन से तुम्हारे पैसे कैसे चुरा रहे थे? वे लोग बचपन से तुम्हारे पैसे कैसे चुरा रहे थे? चोर थे, चुरा लिए, चुराएंगे, उनका काम ही है। डब्ल्यू एच क्या है? कैसे। कैसे का अंग्रेजी हाउ.
चोरों के लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है। घरों में ताला हम लोग देते हैं अपने अपने रूम में, किसके लिए देते हैं? चोर के लिए नहीं, चोर के लिए नहीं। चोर के लिए ऐसा कोई ताला ही नहीं बना है जिसको चोर तोड़ न ले। घरों में तो हम लोग ताला अपने लोगों को लिए देते हैं कि जो है छोटी बहन उसमें से जाकर चुरा न ले, बड़े पापा का लड़की उसमें जाकर चुरा न ले। हम लोग अपने लोगों के लिए ताला देते हैं, चोर के लिए थोड़ी कोनो ताला बना है कि आप उसको ऐसा लगा देंगे चोर तोड़ नहीं सकेगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो आते हैं डब्ल्यू एच है हमारा कैसे, हाउ, फिर उसके बाद हैड, सब्जेक्ट है वे लोग, they been, how had they been, verb है चुराना, स्टील, I N G लगा देंगे। How had they been stealing, object क्या है तुम्हारे पैसे, your money, बचपन से, बचपन निश्चित होता है इसलिए सिंस लगा देंगे। टाइम है हमारा बचपन, बचपन का English childhood. How had they been stealing your money since childhood. अगला रूल हमारा कौन सा है, तो अगला रूल है हमारा डब्ल्यू एच प्लस निगेटिव। तो मैंने बताया था किसी भी tense के डब्ल्यू एच में निगेटिव आ जाए तो नॉट कहाँ लगा देंगे, सब्जेक्ट के बाद। तो आइए इस रूल को भी हम लोग समझ लेते हैं। W H plus had plus subject plus इसी के बाद नॉट लगा देंगे, फिर बीन वर्ब के साथ I N G plus object extra word, फिर उसके बाद निश्चित समय हो तो सिंस, अनिश्चित समय हो तो फॉर, प्लस टाइम और उसके बाद क्वेश्चन मार्क। एग्जाम्पल जैसे सेम एग्जाम्पल, वे लोग बचपन से तुम्हारे पैसे कैसे नहीं चुरा रहे थे, तो नॉट कहाँ लगा देंगे हम लोग, सब्जेक्ट के बाद। How had they not been stealing, how had they not been stealing your money since childhood, since childhood. तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था हमारा pasttense के बारे में, पूरा हम लोग डिस्कस कर लिए कि pasttense के कितने प्रकार होते हैं, इसका रूल्स क्या होता है, इसका एग्जाम्पल क्या होता है। अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग समझेंगे फ्यूचर के बारे में, क्योंकि फ्यूचर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है लैंग्वेज में।